नमस्कार, जनता के लिए जनता की आवाज़, Janta samachar में आपका स्वागत है। आइए चलते हैं खबर की ओर।
24 घंटे इलाज का बिल नब्बे हजार रुपए। Jabalpur के संस्कारधानी हॉस्पिटल की शिकायत कलेक्टर के पास पहुंची, कार्रवाई का डर दिखाया तो तीस हजार रुपए हुआ। Jabalpur में निजी अस्पताल ने 24 घंटे इलाज का बिल नब्बे हजार रुपए बना दिया। मरीज की हालत बिगड़ने पर उसे मेडिकल कॉलेज के लिए रेफर कर दिया। अस्पताल के बिल की शिकायत परिजनों ने कलेक्टर केयर बॉय पर की। कलेक्टर कर्मवीर शर्मा ने CMHO रत्नेश कुरारिया को मामले को देखने के लिए कहा। CMHO ने नोडल अधिकारी डॉक्टर प्रियंका दुबे को मौके पर भेजा। अस्पताल पर कार्रवाई का डर दिखाया तो बिल में साठ हजार कम कर दिए। हॉस्पिटल का चार्ज चौदह हजार, दवा और जांच पर खर्च सोलह हजार रुपए ही सही मिले। अस्पताल ने 24 घंटे की जगह अस्पताल डॉक्टर के विजिटिंग और वेंटिलेटर का खर्च ही साठ हजार रुपये बताया था। यह बिल दो दिन का था। नरसिंहपुर जिले के गाड़रवारा से इलाज के लिए माढ़ोताल स्थित संस्कारधानी हॉस्पिटल में ललित सराठे को परिजनों ने शनिवार शाम भर्ती कराया था। अस्पताल पहुंचते ही उन्हें वेंटिलेटर पर रखा गया। हालत बिगड़ने पर रविवार को अस्पताल प्रबंधन ने मेडिकल कॉलेज रेफर करते हुए नब्बे हजार रुपए का बिल थमा दिया। 24 घंटे से भी कम समय का भारी भरकम बिल देखकर परिजन भी हैरान रह गए। परिजनों ने आर्थिक हालात का हवाला देते हुए बिल कम करने की मिन्नतें तक की, लेकिन अस्पताल प्रबंधन बिल कम करने को राजी नहीं था।
पहुंचाते रहे खबरें हम आपको, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की बटन को दबाना ना भूलें।
आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज़, Janta samachar. अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।